Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 18 मई का करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे TELEGRAM से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर देखेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। तो बहुत दिन करंट अफेयर गैप हो गया था, तो आज मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा करंट अफेयर को कवर कराने का, इसलिए आज वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। टोटल 16 क्वेश्चन बने हैं और सारे क्वेश्चन को हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे। अब चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, सिंथेटिक कैनाबिनोइड्स पदार्थों पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो ये है चीन। ये एक प्रकार का मादक पदार्थ होता है। नवंबर 2021 में ग्लासगो में होने वाले संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन के यूके प्रेसिडेंसी के लिए कॉप 26 पीपुल्स एडवोकेट किसे नामित किया गया है? सर डेविड एटनबरो को। कॉप 26 को ही संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन का 26वां संस्करण कहा जा रहा है, क्योंकि यह 26वां संस्करण है इसलिए कॉप 26। कॉप का फुल फॉर्म होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज। हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने मिशन हौसला अभियान लॉन्च किया है? तो कोविड 19 के मरीजों के लिए यह अभियान लॉन्च किया है उत्तराखंड की सरकार ने। आरबीआई ने हाल ही में बगनान में स्थित किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? इस बैंक का नाम है यूनाइटेड कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड। पश्चिम बंगाल के बगनान में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच कौन बने हैं? रमेश पवार बने हैं। ये भारत के पूर्व क्रिकेटर हैं। इन्हें वूरकेरी वेंकट रमन की जगह नियुक्त किया गया है। भारतीय private airlines company Go Air का नया नाम बताइए। इसका अब नया नाम हो गया है गो फर्स्ट। मलेरकोटला किस राज्य का 23वां जिला बना है? ये पंजाब का 23वां जिला बना है। हाल ही में विश्व कृषि पर्यटन दिवस कब मनाया गया? 16 मई को मनाया गया। 2021 का विश्व कृषि पर्यटन दिवस का थीम है rural women sustainable entrepreneurship opportunities through agri tourism. Fortune पत्रिका द्वारा जारी 2021 के विश्व के 50 महानतम नेताओं की वार्षिक सूची में किसे पहला स्थान मिला है? जेसिंडा अर्डर्न को। ये न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर हैं। इस सूची में टॉप 10 में 10वें स्थान पे भारत के बिजनेसमैन हैं, उनका नाम है अदार पूनावाला, जो कि वर्तमान समय में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ हैं। सीरम इंस्टीट्यूट पुणे में है। ये विश्व की सबसे बड़ी वैक्सीन निर्माता कंपनी है। द टाइम्स ग्रुप की चेयरपर्सन कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया? इंदु जैन। ये फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन की संस्थापक अध्यक्ष भी थी, इनका हाल ही में निधन हो गया है। अब चलिए देखते हैं आज का करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च सिक्किम के इतिहास पर आधारित पुस्तक Sikkim a history of intrigue and alliance के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक जो है हार्पर कॉलिंस इंडिया द्वारा प्रकाशित की गई है और हाल ही में लॉन्च हुई है। इसके लेखक हैं प्रीत मोहन सिंह मलिक। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रीत मोहन सिंह मलिक ये भारत के पूर्व राजनयिक हैं। इन्होंने इस पुस्तक की रचना की है और ये पुस्तक सिक्किम के इतिहास पर आधारित है। 16 मई को इस पुस्तक को लॉन्च किया गया और ध्यान रखिए हर साल 16 मई को सिक्किम दिवस मनाया जाता है। ठीक है, सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बना था। कब बना था? 1975 में बना था, यानी सिक्किम का भारत में विलय किया गया 1975 में। चलिए इस राज्य के बारे में विस्तार से जानते हैं। एक राज्य से इसकी सीमा लगती है, पश्चिम बंगाल से, और तीन कंट्री से ये अपनी सीमा शेयर करता है, भूटान, नेपाल और चीन से। गठन हुआ था 16 मई 1975 को। जिलों की संख्या चार। राजधानी गैंगटक, मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग, राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद, मुख्य न्यायाधीश हैं जेके माहेश्वरी। यहाँ का हाई कोर्ट गैंगटक में है। लोकसभा सीट एक, राज्यसभा सीट एक, विधानसभा सीट बत्तीस है। नथुला दर्रा तथा जलेपला दर्रा प्रसिद्ध दर्रे हैं ये सिक्किम में। तमांग सेलो, सिंघी चाम, मास्क डांस तथा सुब्बा डांस यहाँ के लोक नृत्य हैं। खांग चेंड जोंगा या फिर इसे ही कंचनजंगा नेशनल पार्क कहा जाता है, सिक्किम में है। शिंगबा वन्यजीव अभयारण्य तथा क्योंग नोसला वन्यजीव अभयारण्य इसी राज्य में है। लेप्चा यहाँ की प्रसिद्ध जनजाति है। अंग्रेजी, नेपाली, सिक्किमीज तथा लेप्चा यहाँ की आधिकारिक भाषाएं हैं। पुरुष एकल वर्ग में टेनिस टूर्नामेंट इटालियन ओपन 2021 का खिताब किसने जीता है? 2021 का इटालियन ओपन का खिताब जीत लिया है राफेल नडाल। ऑप्शन बी सही उत्तर है। इन्होंने किसको हराया? नोवाक जोकोविच को हराया। राफेल नडाल स्पेन के हैं, नोवाक जोकोविच सर्बिया से बिलोंग करते हैं। और इस तरह से राफेल नडाल ने दसवीं बार इटालियन ओपन का खिताब अपने नाम किया है और इनके कैरियर का ये छत्तीसवां एटीपी मास्टर्स 1000 खिताब है और इसी खिताब के साथ इन्होंने नोवाक जोकोविच की बराबरी कर ली है। ठीक है, नोवाक जोकोविच वर्तमान समय में दुनिया के नंबर वन टेनिस खिलाड़ी हैं। तो राफेल नडाल ने पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीत लिया है। महिला एकल वर्ग का इटालियन ओपन का खिताब किसने जीता है? ईगा स्वेटेक ने। यह पोलैंड की हैं। इन्होंने फाइनल में हराया चेक गणराज्य की कैरोलिना प्लिस्कोवा को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। 17 से 23 मई के बीच मनाए जा रहे छठे संयुक्त राष्ट्र वैश्विक यातायात सुरक्षा सप्ताह यानी United Nations Global Road Safety Week का विषय क्या है, यानी थीम क्या है? इसका थीम है streets for life. Option C सही उत्तर है। तो 17 से 23 मई के बीच में संयुक्त राष्ट्र वैश्विक यातायात सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है। ये छठा संस्करण है। तो शहरों, कस्बों और गांवों में लोग 30 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक गति से वाहन न चलाएं, इसके प्रति जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से ये सप्ताह मनाया जाता है। किसके द्वारा ये सप्ताह मनाया जाता है? डब्ल्यू एच ओ यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा हर दो साल पर एक बार यह सप्ताह मनाया जाता है। इस बार ये छठा संस्करण है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का हेडक्वार्टर जिनेवा में है। वर्तमान में इसके महानिदेशक हैं टेड्रोस एधानोम। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 में, इसलिए हर साल 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है।
अच्छा, इस सप्ताह का विषय है स्ट्रीट्स फॉर लाइफ। इसका टैग लाइन भी निर्धारित किया गया है। इसका टैग लाइन है हैश टैग लव थर्टी। संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना की गई थी। 24 अक्टूबर को हर साल संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। महासचिव हैं वर्तमान में एंटोनियो गुटेरेस। सदस्य देशों की संख्या एक सौ तिरानवे। आधिकारिक भाषाएं छः हैं, अरबी, चाइनीज, रशियन, फ्रेंच, स्पेनिश तथा अंग्रेजी। नेक्स्ट, निम्न में से किस राज्य की सरकार ने कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए आयुष घर द्वार कार्यक्रम शुरू किया है? तो कोविड नाइन्टीन के मरीजों के लिए आयुष घर द्वार कार्यक्रम शुरू किया गया है हिमाचल प्रदेश में। ऑप्शन डी राइट आंसर है। तो घर पर ही योग का अभ्यास करके कोविड नाइन्टीन रोगियों को स्वस्थ रखने के उद्देश्य से इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है हिमाचल प्रदेश में। एक ऑर्गेनाइजेशन है आर्ट ऑफ लिविंग ऑर्गेनाइजेशन, उसी के सहयोग से हिमाचल प्रदेश में इस कार्यक्रम को संचालित किया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हाल ही में यहाँ पर भारत और अमेरिका के बीच में वज्र प्रहार सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया। इस अभ्यास का ये ग्यारहवां संस्करण था। हिमाचल प्रदेश के बकलोह में इसका आयोजन किया गया था। और भारत में पहली बार हींग की खेती शुरू की गई है हिमाचल प्रदेश से ही। इसका मैप देखिए। गठन हुआ था 25 जनवरी 1971 को। जिलों की संख्या 12, दो राजधानियां हैं, समर कैपिटल है शिमला और विंटर कैपिटल है धर्मशाला। मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर, राज्यपाल हैं बंडारू दत्तात्रेय, मुख्य न्यायाधीश हैं लिंगप्पा नारायण स्वामी। यहाँ का हाई कोर्ट शिमला में है। लोकसभा सीट चार, राज्यसभा सीट तीन, विधानसभा सीट अड़सठ। राजकीय पशु हिम तेंदुआ, राजकीय पक्षी जुजुराना, राजकीय वृक्ष हिमालयी देवदार, राजकीय फूल गुलाबी बुरांस। धमान, छपेली, महाथू, नट्टी, डांगी, डंडानाच, चंबा, नाती तथा कयांगमाला यहाँ के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। Great Himalayan national park, Pin valley national park, Indar Kila national park, Khir Ganga national park तथा सिंबल बारा नेशनल पार्क सभी हिमाचल प्रदेश में है। पंडोह बांध, लारजी बांध तथा पोंग बांध ब्यास नदी पर है। भाखड़ा नांगल बांध, कोल बांध और नथपा झाकरी बांध सतलुज नदी पर है। चमेरा बांध रावी नदी पर है। गुड्डी कनौरा तथा लाहौली यहाँ की प्रसिद्ध जनजातियाँ हैं। यहाँ पे प्रमुख दर्रे हैं शिव किला दर्रा, रोहतांग दर्रा तथा बाड़ालाचा दर्रा। निम्न में से किसने करीम अब्दुल जब्बार सामाजिक न्याय चैंपियन पुरस्कार की घोषणा की है? तो नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन है, ये नॉर्थ अमेरिका का प्रोफेशनल बास्केटबॉल लीग है। इसी लीग ने करीम अब्दुल्ला जब्बार सामाजिक न्याय चैंपियन पुरस्कार की घोषणा की है। हर साल किसी न किसी खिलाड़ी को ये पुरस्कार दिया जाएगा सामाजिक क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए। और इस पुरस्कार के तहत जिस भी खिलाड़ी का चयन किया जाएगा उन्हें एक लाख डॉलर की इनामी राशि दी जाएगी ताकि वे अपने पसंद के चैरिटी संस्था को दान दे सकें।
करीम अब्दुल जब्बार के नाम पर इस पुरस्कार की शुरुआत की गई है। करीम अब्दुल जब्बार जो हैं ये अमेरिका के पूर्व बास्केटबॉल खिलाड़ी और सामाजिक कार्यकर्ता थे। नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन की बात करें तो इसका गठन किया गया था 6 जून 1946 को, मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। वर्तमान में इस लीग का चैंपियन है लॉस एंजलिस लेकर्स। 2020 में ये चैंपियन बना था। 2021 के लिए किस भारतीय को विटली अवार्ड से सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ध्यान में रखिए। विटली अवार्ड्स 2021 से सम्मानित किया गया है नुकू फोम को। ऑप्शन बी राइट आंसर है। नुकू फोम कौन है? ये नागालैंड के पर्यावरणविद हैं, इन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो नागालैंड में बायोडाइवर्सिटी पीस कॉरिडोर्स बनाने और पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। वैसे इनके अलावा विश्व के अन्य पांच लोगों को भी ये पुरस्कार दिया गया है, लेकिन जो भारत के विजेता हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। इनका नाम है नुकू फोम, ठीक है। अच्छा, ये जो पुरस्कार है विटली अवार्ड्स, इसे ग्रीन ऑस्कर भी कहा जाता है और ये पुरस्कार दिया जाता है यूके स्थित विटली फंड फॉर नेचर द्वारा। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी और इसके तहत चालीस हजार पाउंड की इनामी राशि दी जाती है। हाल ही में सुर्खियों में रहा तुकाते या फिर ताउते क्या है? तो तोकाते ये एक चक्रवाती तूफान है जो कि दक्षिणी भारत की ओर आया हुआ है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, ठीक है। तो अरब सागर का ये तूफान है जो कि दक्षिणी भारत को भी प्रभावित किया है, इसका नाम है तुकाते। इस तूफान का नामकरण किसने किया है वो ध्यान में रखिएगा, इसका नामकरण किया है म्यांमार ने। बहुत सारे देश जो हैं नामकरण करते आए हैं, जो भी चक्रवाती तूफान आता है कोई ना कोई देश उसका नामकरण करता है, तो इसका नामकरण किया है म्यांमार ने। जैसे पिछले साल बंगाल की खाड़ी में एक तूफान आया था, निवार नाम का तूफान था, तो निवार नामकरण किया है ईरान ने, यानी निवार नाम दिया है ईरान ने। पिछले साल ही बंगाल की खाड़ी में एक और तूफान आया था, उसका नाम है अम्फान, और अम्फान का नामकरण किया है थाईलैंड ने, ठीक है। दुनिया भर में विश्व उच्च रक्तचाप दिवस यानी वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे हर साल मनाया जाता है सत्रह मई को। ऑप्शन डी राइट आंसर है। हाई ब्लड प्रेशर के बारे में लोगों के बीच जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से हर साल ये दिवस मनाया जाता है। पहली बार ये दिवस मनाया गया था 2005 में। विश्व उच्च रक्तचाप दिवस 2021 का थीम है measure your blood pressure accurately, control it, live longer. पिछले साल इस दिवस का विषय था measure your blood pressure, control it, live longer. बस थोड़ा सा ही फर्क है, 2021 में एक शब्द को जोड़ दिया गया है एक्यूरेटली शब्द को।
अच्छा, 17 मई को एक और दिवस मनाया जाता है, विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस 17 मई को ही मनाया जाता है। 2021 का थीम है इस दिवस का चुनौतीपूर्ण समय में डिजिटल परिवर्तन को तेज करना, इंग्लिश में accelerating digital transformation in challenging times. मंगल ग्रह पर रोवर को उतारने वाला विश्व का दूसरा देश कौन बना है? तो मंगल ग्रह पर रोवर को उतारने वाला विश्व का दूसरा देश बन गया है चीन। ऑप्शन ए राइट आंसर है। अब तक का एकमात्र देश अमेरिका था जिसने मंगल ग्रह पर अपने यान को उतारा था। चीन विश्व का दूसरा देश बन गया है। चीन ने जिस रोवर को उतारा है उसका नाम क्या है? उसका नाम है झुरोंग। झुरोंग को इंग्लिश में कहा जाता है गॉड ऑफ फायर। और चीन ने जिस यान को, ऑर्बिटर को लॉन्च किया उसका नाम क्या है? तियानवेन वन। ठीक है, तो इसने अपना मंगल मिशन लॉन्च किया था पिछले साल जुलाई महीने में लॉन्ग मार्च 5 रॉकेट के माध्यम से, और ये चीन का पहला ही सफल मंगल मिशन है। इसका जो रोवर है झुरोंग, ये 90 दिनों तक वहाँ पे काम करेगा, और जो ऑर्बिटर है तियानवेन वन वो छः सौ सतासी दिन तक काम करेगा। और यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, 2020 में तीन देशों ने मंगल मिशन लॉन्च किया था, चीन, अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात ने। इसमें चीन और अमेरिका मंगल ग्रह पर अपने यान को उतारे हैं। संयुक्त अरब अमीरात अपने यान को नहीं उतारेगा, बल्कि मंगल ग्रह की कक्षा से ही उसका अध्ययन करेगा। अमेरिका का जो रोवर उतरा है मंगल ग्रह पर, हाल ही में उतरा था, उस रोवर का नाम है परसिवरेंस रोवर। एक हेलीकॉप्टर भी भेजा है अमेरिका ने, उसका नाम है इंजीन्यूटी हेलीकॉप्टर। ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात का जो यान है उसका नाम है होप यान। इन सभी को ध्यान में रखिएगा। अब जानते हैं मंगल ग्रह के बारे में। मंगल ग्रह सौर मंडल का लाल ग्रह है। आयरन ऑक्साइड के कारण जो है ये लाल दिखता है। इसके दो उपग्रह हैं, इसका एक का नाम है फोबोस और एक का नाम है डिमोस। छह सौ सतासी दिन में ये सूर्य की एक परिक्रमा कर लेता है। अपने अक्ष पर 25 डिग्री झुके होने के कारण यहाँ पर मौसम परिवर्तन होता है, जैसे पृथ्वी पर मौसम परिवर्तन होता है। ठीक है, सूर्य से ये चौथा ग्रह है। सूर्य से तीसरा ग्रह पृथ्वी है, दूसरा शुक्र है, पहला बुध है। ठीक है, और मंगल ग्रह जो है ये अपनी धुरी पर 24 घंटे में एक चक्कर लगा लेता है। और सौर मंडल का सबसे बड़ा जो ज्वालामुखी है उसका नाम है ओलिम्पस मेसी, ये मंगल ग्रह पर ही है। और सौर मंडल का सबसे ऊंचा पर्वत यहीं पर है, उसका नाम है निक्स ओलंपिया। अब जानते हैं चीन के बारे में। चीन के राजधानी है बीजिंग। यहाँ के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग, प्रधानमंत्री हैं ली केकियांग। प्रधानमंत्री को प्रीमियर कहा जाता है चीन में। संसद का नाम है नेशनल पीपुल्स कांग्रेस। मुद्रा का नाम है रेनमिनबी, युआन रेनमिनबी का यूनिट है। बीजिंग में दो संगठन का मुख्यालय भी है, एक है एससीओ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन और एक है AIIB, Asian infrastructure investment bank. इनका मुख्यालय बीजिंग में ही है। यहाँ पे हम चीन के बारे में बात किए हैं तो यहाँ की जो अंतरिक्ष एजेंसी है उसके बारे में जान लीजिए। आप लोग अक्सर इसरो और नासा के बारे में जानते होंगे। इसका जो अंतरिक्ष एजेंसी है इसका नाम है CNSA, इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। स्थापना हुई थी 22 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में। एडमिनिस्ट्रेटर हैं झांग केजियन। इसका मुख्यालय बीजिंग के हैडियन में है। फुटवियर कंपनी बाटा इंडिया के नए सीईओ कौन बने हैं? तो बाटा इंडिया के नए सीईओ बने हैं Gunjan Shah. Option B right answer है। गुंजन शाह को संदीप कटारिया की जगह नियुक्त किया गया है। संदीप कटारिया को अब ग्लोबल सीईओ बनाया गया है बाटा का। ठीक है, बाटा की बात करें तो बाटा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अभिनेता कार्तिक आर्यन और अभिनेत्री कृति सैनन बाटा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं। बाटा की स्थापना हुई थी अठारह सौ चौरानवे में। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के लॉजन में है। भारतीय शाखा का मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में है। और बाटा के ग्लोबल चेयरमैन कौन है? थॉमस जॉर्ज बाटा हैं। वहीं बाटा के ग्लोबल सीईओ हैं संदीप कटारिया। ये भारतीय मूल के हैं, इसलिए ध्यान में रखिएगा। ठीक है, विज्ञान के क्षेत्र में किंग फैसल अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाले एकमात्र भारतीय कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो विज्ञान के क्षेत्र में किंग फैसल अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाता है और ये पुरस्कार प्राप्त करने वाले एकमात्र भारतीय थे एम एस नरसिम्हन। हाल ही में इनका निधन हो गया है। ऑप्शन सी राइट आंसर। ये भारत के बहुत ही प्रसिद्ध गणितज्ञ थे। और प्रोफेसर एम एस नरसिम्हन को सी एस शेषाद्री के साथ नरसिम्हन शेषाद्री प्रमेय के प्रमाण के लिए जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, सी एस शेषाद्री ये भी भारत के प्रसिद्ध गणितज्ञ थे, पिछले साल ही इनका निधन हो गया था। तो सी एस शेषाद्री का 2020 में निधन हुआ, एम एस नरसिम्हन का 2021 में निधन हो गया है। सी एस शेषाद्री को 2009 में भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार होता है पद्म भूषण, तो पद्म भूषण से इन्हें सम्मानित किया गया था। उनहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब किसने जीता है? तो 2020 के लिए हाल ही में मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था अमेरिका के फ्लोरिडा के मियामी में। ये खिताब जीत ली हैं एंड्रिया मेजा। एंड्रिया मेजा किस देश की हैं? ये मेक्सिको की हैं। अच्छा, इस कंपटीशन में फर्स्ट रनर अप कौन रहा? जूलिया गामा। जो दूसरा स्थान प्राप्त करता है उसे फर्स्ट रनर अप कहा जाता है, जो तीसरा स्थान प्राप्त करता है उसे सेकेंड रनर अप कहा जाता है। जेनिक मैकेटा ये सेकेंड रनर अप रही हैं इस प्रतियोगिता में। एंड्रिया मेजा मेक्सिको की हैं, जूलिया गामा ब्राजील की हैं, जेनिक मैकेटा ये पेरू की हैं। टॉप फोर में एक भारतीय रही हैं, यानी थर्ड रनर अप रही हैं एडलाइन क्वाड्रोस कैस्लिनो। ठीक है, अच्छा, 2020 के लिए मिस यूनिवर्स का खिताब एंड्रिया मेजा ने जीता है। 2019 के लिए ये खिताब किसने जीता था उसे भी ध्यान में रखिएगा। 2019 के लिए ये खिताब जीती थी जोजी बिनी तुंजी, जो कि साउथ अफ्रीका की हैं। मिस यूनिवर्स का बात की है तो ये बताइए भारत की प्रथम मिस यूनिवर्स कौन है? सुष्मिता सेन है। उन्नीस सौ चौरानवे में मिस यूनिवर्स बनी थी सुष्मिता सेन। और भारत की प्रथम मिस वर्ल्ड कौन है? रीता फारिया थी। 1966 में भारत की प्रथम मिस वर्ल्ड बनी थी रीता फारिया। हाल ही में राष्ट्रीय डेंगू दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में राष्ट्रीय डेंगू दिवस मनाया गया 16 मई को। 16 मई को हर साल भारत में राष्ट्रीय डेंगू दिवस मनाया जाता है डेंगू के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए। डेंगू वायरस के कारण डेंगू रोग होता है और डेंगू वायरस का वाहक कौन होता है? एडिस एजिप्टी मच्छर होता है। ठीक है, एडिस एजिप्टी मच्छर के काटने से डेंगू रोग होता है। एक है मलेरिया, ये भी मच्छर के काटने से होता है। मादा एनाफिलीज मच्छर जो होता है वो काट लेता है तो मलेरिया रोग होता है। मादा एनाफिलीज प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक होता है। अच्छा, 16 मई को और भी दिवस मनाए जाते हैं, जैसे कि विश्व कृषि पर्यटन दिवस, अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस और अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस 2021 का संदेश है ट्रस्ट साइंस, यानी विज्ञान पर विश्वास। शांति से एक साथ रहने का अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी 16 मई को ही मनाया जाता है, International day of living together in peace. भारतीय मूल की किस महिला को हाल ही में अमेरिकी व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया गया है? दुनिया में सबसे सुरक्षित स्थान माना जाता है व्हाइट हाउस को, जहां पे अमेरिका के राष्ट्रपति रहते हैं। तो अमेरिकी व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार एक भारतवंशी को नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ध्यान में रखिए। ये हैं Raveena Tandon. Option D right answer है। अमेरिका में जो बाइडन प्रशासन में ऊंचे पदों पर बहुत सारे भारतवंशियों की नियुक्ति की गई है। सभी का लिस्ट बना दिया हूं, एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। कमला हैरिस जो कि भारतीय मूल की हैं, उपराष्ट्रपति बनी है अमेरिका की, उनचासवीं उपराष्ट्रपति बनी है। ये अमेरिका के इतिहास की पहली अश्वेत महिला उपराष्ट्रपति हैं। नासा जो अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है उसका एक्टिंग चीफ ऑफ स्टाफ बनी है भव्या लाल। विवेक मूर्ति जो हैं ये अमेरिका के सर्जन जनरल बनाए गए हैं। जो अमेरिका का सर्जन जनरल होता है ये अमेरिका का सर्वोच्च चिकित्सा पदाधिकारी होता है। डॉक्टर राज अय्यर ये भी भारतवंशी हैं, ये अमेरिकी सेना के प्रथम मुख्य सूचना अधिकारी बने हैं। वनीता गुप्ता यह अमेरिका की एसोसिएट अटॉर्नी जनरल बनी है। अमेरिकी ऊर्जा विभाग के चीफ ऑफ स्टाफ बने हैं तारक शाह। सबरीना सिंह ये व्हाइट हाउस की उप प्रेस सचिव बनी हैं। वेदांत पटेल व्हाइट हाउस के सहायक प्रेस सचिव। माला अडिगा जो बाइडन की पत्नी जिल बाइडन की नीति निदेशक बनी है।
गरिमा वर्मा को जिल बाइडन की डिजिटल निदेशक बनाया गया है। वहीं हाल ही में कुछ दिन पहले अमेरिका के Bureau of Consumer Financial Protection के निदेशक के रूप में नियुक्त हुए रोहित चोपड़ा। यहाँ पे हम बात किए हैं अमेरिका का। अमेरिका की राजधानी है Washington DC. World Bank, International Monetary Fund, इन सभी का मुख्यालय वाशिंगटन में ही है। नासा का भी मुख्यालय यहीं पर है। राष्ट्रपति हैं जो बाइडन, जो कि छियालीसवें राष्ट्रपति हैं। अच्छा, ये राष्ट्रपति के रूप में 2021 में शपथ लिए। किस दिन शपथ लिए? 20 जनवरी 2021 को इन्होंने शपथ लिया। इसी दिन कमला हैरिस ने भी शपथ लिया। कमला हैरिस उनचासवीं उपराष्ट्रपति हैं। और जो बाइडन जो हैं ये अमेरिका के सैंतालीसवें उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं 2009 से लेकर 2017 तक। जब भी बराक ओबामा वहाँ के राष्ट्रपति थे तो जो बाइडन वहाँ के उपराष्ट्रपति थे। यहाँ की संसद का नाम है कांग्रेस और मुद्रा का नाम है डॉलर। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका के मैनहट्टन में आयोजित Big twelve outdoor track and field championship 2021 में पुरुषों की ऊंची कूद में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है? इस चैंपियनशिप में पुरुषों की ऊंची कूद में स्वर्ण पदक जीते हैं। इनका नाम है तेजस्विनी शंकर। ये दिल्ली से बिलोंग करते हैं। इन्होंने 2.28 मीटर की ऊंची कूद लगाकर स्वर्ण पदक अपने नाम किया। तो ऑप्शन सी सही उत्तर है। किस केंद्रीय मंत्री को हाल ही में 2021 के लिए international win invincible gold medal से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में केंद्रीय मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक। इन्हें 2021 के लिए इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया। किसके द्वारा सम्मानित किया गया? तो विश्व महर्षि महेश योगी संगठन और महर्षि समूह के यूनिवर्सिटीज द्वारा यह सम्मान इन्हें प्रदान किया गया है। रमेश पोखरियाल निशंक जो हैं ये केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं और ये भारत के बहुत ही प्रसिद्ध हिंदी लेखक भी हैं, ध्यान रखिए। तो लेखन एवं सामाजिक क्षेत्र में इनके कार्य के लिए इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड मेडल दिया गया है। इन्हें और भी पुरस्कार प्राप्त हुआ था हाल ही के कुछ दिनों में, जैसे कि वातायन यूके द्वारा 21 नवंबर 2020 को इन्हें Vatayan life time achievement award से सम्मानित किया गया साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए। एक और संस्था है हिंदी राइटर्स गिल्ड कनाडा, जो कि कनाडा में बेस्ट संस्था है। जनवरी 2021 में इन्हें साहित्य गौरव सम्मान से सम्मानित किया था। ऑप्शन में और भी लोग हैं, ये सारे के सारे केंद्रीय मंत्री हैं। पीयूष गोयल ये केंद्रीय रेल मंत्री हैं, इनके पास और भी मंत्रालय है, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, उपभोक्ता मामले एवं खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय। नरेंद्र सिंह तोमर केंद्रीय कृषि मंत्री हैं, इनके पास ग्रामीण विकास मंत्रालय, पंचायती राज मंत्रालय और खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय है। नितिन गडकरी ये सड़क एवं परिवहन मंत्री हैं, इनके पास एमएसएमई यानी माइक्रो Small and medium enterprises ministry भी है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, निम्नलिखित गैसों में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी ऑक्सीजन, यानी O two green house gas नहीं है। बाकी कार्बन डाइऑक्साइड CO2, CH4 यानी मीथेन, NO2 यानी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये सारे के सारे ग्रीन हाउस गैस हैं और इन्हीं गैसों से ओजोन परत का क्षय होता है यानी बर्बादी होती है। दूसरा क्वेश्चन था, सोना निम्न में से किस अम्ल में घुल जाता है? तो ये अम्लराज में घुल जाता है, एक्वा रेजिया में घुल जाता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल के मिश्रण को अम्लराज कहा जाता है, इस बात को याद रखिए। अब चलिए आज का पहला क्विज है, द ग्रेट ओशन ट्रेड मार्ग किस महासागर से होकर गुजरता है? दूसरा क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे व्यस्त समुद्री मार्ग कौन सा है? आंसर कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।